Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज की इस बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा Tata Motors. Tata Motors traders हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने ऑल टाइम हाई के आसपास में ट्रेड कर रहा है। कल अगर यहाँ पर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है तो एक और नया ऑल टाइम हाई हम लोग को बनते हुए नजर आ सकता है, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को यहाँ पर असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए दिख रहा है। साथ ही में फ्राइडे के दिन ही अभी टाटा मोटर्स के अंदर एक और बहुत ही सुंदर सा ब्रेकआउट हम लोग को ऑलरेडी देखने के लिए मिल चुका है और अब हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकआउट के बाद ये बार-बार हायर लो बनाते हुए एक अपसाइड का मोमेंटम दे रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग बाई साइड में कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए आप लोग ट्रेडर्स टाटा मोटर्स को जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और कल अगर ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ये बार-बार सपोर्ट लेते हुए अपसाइड का मोमेंटम देते हुए दिख रहा है, तो उस केस में अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है और उस टाइम पर मार्केट के अंदर भी हल्का सा वीकनेस रहता है तो डेफिनेटली हम लोग सेलिंग साइड में भी अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि 627 का जो लेवल है वो इसके लिए पहले बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। बार बार ये आकर के इसी जोन पर रेजिस्टेंस फेस करते हुए नजर आ रहा था, लेकिन अब हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकआउट आने के बाद ये बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर सपोर्ट भी ले रहा है। तो कल अगर ये अपने इस ट्रेंड लाइन को और अपने इस जोन को ब्रेक कर देता है तो सेलिंग साइड में भी हम लोग को एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर करने का मौका मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स टाटा मोटर्स के अंदर दोनों साइड का जो लेवल्स है वो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। लेकिन ट्रेडर्स आप लोग एक बात को जरूर अपने ध्यान में रखिएगा कि टाटा मोटर्स के अंदर अभी हम लोग को एक बहुत ही स्ट्रेंथ के साथ में अपसाइड मोमेंटम देखने के लिए मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर हम लोग को सेलिंग साइड में ट्रेड कर लेने का मौका भी मिलता है तो हम लोग प्रॉपर 15 मिनट टाइम में कैंडल क्लोजिंग का वेट करेंगे और उसके बाद ही अपने ट्रेड को इनिशिएट करेंगे। अगर कैंडल का क्लोजिंग बहुत ही ज़्यादा नीचे हो जाएगा तो उस टाइम पर हम लोग एक रीटेस्टिंग का वेट करेंगे और उसके बाद जब ये कंफर्मेशन देगा तब हम लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट करेंगे। कल के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा एम एंड एम फाइनेंस। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही सुंदर सा हम लोग को फॉल होते हुए नजर आया था, लेकिन उसके बाद ये कंटिन्यूअसली इस रेक्टेंगल पैटर्न में खुद को कंसोलिडेट कर रहा है। और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एग्जैक्टली इसका जो सपोर्ट जोन था वहीं से इसके अंदर एक बहुत ही शानदार बाइंग मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, तो एक और अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम हम लोग इसके अंदर देख सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स कल के लिए आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा अपोलो हॉस्पिटल्स। अपोलो हॉस्पिटल्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है, वो भी वन आवर के टाइम फ्रेम पर। तो ऐसे में ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। बार बार ये आकर के इसी ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेता हुआ हम लोग को नजर आ रहा है और इसी ट्रेंड लाइन पर से यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा खासा बाइंग होते हुए भी दिख रहा है।
आज का बात करें तो फर्स्ट आवर में हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर बहुत ही शानदार बाइंग हम लोग को देखने के लिए मिला था, लेकिन ये अपने इस बाइंग को सस्टेन नहीं कर पाया और कंटिन्यूअसली फिर यहाँ पर हम लोग को पूरे दिन फॉल होता हुआ नजर आया है। तो ऐसे में हल्का सा वीकनेस अभी अपोलो हॉस्पिटल के अंदर नजर आ रहा है, लेकिन अगर कल ये अपने सपोर्ट ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है तो उसके बाद डेफिनेटली इसके अंदर एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर करने का मौका हम लोग को मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स कल के लिए आप लोग अपोलो हॉस्पिटल को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा आइसर मोटर्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न बनते हुए दिख रहा है। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छी तरह से खुद को इस चैनल पैटर्न में भी कंसोलिडेट करते हुए दिख रहा है और साथ ही में यहाँ पर ऑलरेडी एक अच्छा खासा हम लोग को ब्रेकआउट देखने के लिए मिल चुका है और उसके बाद से हम लोग देख सकते हैं कि ये कंटिन्यूअसली खुद को बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने का मौका मिल जाता है, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन मैंने अभी ड्रॉ किया है ये भी इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। बहुत ही बार ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने का ट्राई किया है, लेकिन अभी तक सक्सेसफुली ब्रेक नहीं कर पाया है। तो डबल थ्री टू जीरो का जो लेवल है, अगर कल ये उसको ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर कैप्चर करने के लिए मिल सकता है और मिनिमम ये हम लोग को यहाँ तक का टारगेट बहुत ही ईजिली दे सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आइसर मोटर्स को जरूर आप लोग कल के लिए अपने रडार पर रखिएगा। लेकिन साथ में ट्रेडर्स हम लोग यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया है ये भी इसके लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। पहले यही जोन इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, फिर यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत सा कप और हैंडल पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आया था, जिसको हम लोगों ने ट्रेड भी किया था। फिर यहाँ से एक अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट हुआ, लेकिन अब हम लोग देख सकते हैं कि यही जोन इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का भी काम कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन होते हुए नजर आता है तो हम लोग देख सकते हैं कि ये खुद को इस चैनल पैटर्न में बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर रहा है। तो उस केस में अगर ये अपने इस सपोर्ट को ब्रेक कर देता है तो फिर हम लोग को यहाँ तक का टारगेट इसके अंदर बहुत ही ईजिली देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आइसर मोटर्स के अंदर भी दोनों साइड का जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मैं अपने आखिरी Intraday स्टॉक को डिस्कस करने से पहले चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है ट्रेडर्स आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन Intraday स्टॉक्स को खोजने में। तो चलिए अब हम लोग कल के लिए अपने आखिरी Intraday स्टॉक को डिस्कस कर लेते हैं, जो कि है एच डी एफ सी बैंक। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। बार बार ये आकर के यहीं पर रेजिस्टेंस फेस करता हुआ भी हम लोग को दिख रहा है। और साथ ही में ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया है वो भी आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ये बहुत ही अच्छी तरह से पहले रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, फिर इसका ब्रेकआउट देखने का मौका मिला, फिर यहाँ पर एक अच्छा खासा राइज के बाद रीटेस्टिंग भी हुआ, फिर हम लोग देख सकते हैं कि ये खुद को अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर रहा है।
साथ ही में अगर हम लोग इसको और भी जूम आउट करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न भी बनते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली एक अपसाइड में हम लोग को एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर करने का मौका मिल सकता है और इजीली हम लोग इसके अंदर 1690 तक का टारगेट के लिए जा सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स HDFC बैंक को भी जरूर कल के लिए आप लोग अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। लेकिन ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो भी इसके लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। तो कल अगर बैंकिंग सेक्टर में हम लोग को हल्का सा भी वीकनेस नजर आता है और HDFC बैंक नीचे आकर के 1670 के लेवल को ब्रेक कर देता है, इसके नीचे का कैंडल क्लोजिंग हम लोग को देखने के लिए मिल जाता है, तो उस केस में हम लोग इसके अंदर सेलिंग साइड में भी अपने ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। तो जैसा भी होगा लाइव मार्केट में मैं आप लोगों को अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दूंगा। तो अगर आप लोगों ने इसे नहीं ज्वाइन किया है तो जरूर इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर भी मैं आप लोगों को लाइव मार्केट में stockmarket से जुड़े हुए अपडेट्स, साथ ही में कुछ Intraday चार्ट एनालिसिस शेयर करता हूँ। तो आप लोगों के लिए इसका जो लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, वहाँ से आप लोग इसे बहुत ही ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही में ट्रेडर्स अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आई है तो आप लोग चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ एटी नाइन रुपीज़ पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। और जितने भी लोग चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को व्हाट्सएप stockmarket न्यूज़ ग्रुप में और साथ ही में व्हाट्सएप डिस्कशन ग्रुप में जुड़ने का मौका मिलेगा, जहां पर लाइव मार्केट में आप लोग एक दूसरे के साथ अपनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस कर सकते हैं। तो इसी के साथ ट्रेडर्स हम लोग आज की अपनी इस वीडियो को खत्म करते हैं। अगर आप लोग भी मेरी तरह ही Intraday स्टॉक्स को फाइंड आउट करना चाहते हैं तो ये वीडियो जो अभी आपके स्क्रीन के ऊपर में शो हो रही है इसे आप लोग चेक कर सकते हैं। ये वीडियो 45 मिनट की है और इसके अंदर मैंने बहुत ही ज़्यादा डिटेल में आप लोगों को बताया है कि कैसे मैं अपने लिए Intraday स्टॉक्स को सेलेक्ट करता हूं और कैसे उनके अंदर के लेवल्स को डिसाइड करता हूं। तो आज के लिए ट्रेडर्स बस इतना ही, धन्यवाद।